नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel MathsHelp में मैं mayankvishwakarma आपका स्वागत करता हूं। इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कक्षा 11 और 12 के लिए महत्वपूर्ण त्रिकोणमितीय फलन से संबंधित कुछ सूत्रों को। हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण सूत्र। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम कुछ सर्वसम्मिकाएं लेके चलते हैं कि साइन एक्स प्लस वाई बराबर साइन एक्स प्लस वाई हम कल देख चुके हैं, sine x into cos y plus cos x into sine y. ये हम सूत्र को, सर्वसम्मिका को जानते हैं। इसी तरीके से एक सर्वसम्मिका और होती है हमारी साइन एक्स माइनस वाई, जहां x प्लस था तो यहां प्लस आया था, माइनस है तो यहां माइनस आ जाता है। Sine x into cos y minus cos x into sine y. तो यह समीकरण हम इसको समीकरण एक नाम दे देते हैं, इसको दे देते हैं समीकरण दो नाम। तो हमें इन दो सर्वसम्मिकाओं के द्वारा हम इन दो सर्वसम्मिकाओं के द्वारा हम सूत्रों को बनाने वाले हैं। यदि हम समीकरण एक और दो जो नाम दिया है, यदि हम इन दोनों को जोड़ दें तो हम लिखते हैं समीकरण एक धन समीकरण दो। समीकरण एक और समीकरण दो को हम जोड़ते हैं तो हम देखते हैं कि बराबर अर्थात बराबर की जो बाईं ओर की संख्याएं हैं sine x plus y, sine x minus y, ये आपस में जुड़ जाएंगी और दाईं ओर की आपस में जुड़ जाएंगी। तो हम देखते हैं ये जुड़ेंगे तो हमें यहां क्या मिलेगा, साइन, साइन एक्स धन y plus sine x minus y बराबर। हमने इन दोनों को आपस में जोड़ा। यहां यदि हम इन दोनों को आपस में जोड़ते हैं तो यहां पे साइन एक्स कॉस वाई, यहां पे साइन एक्स कॉस वाई, ये दोनों आपस में बराबर हैं तो ये जुड़ जाएंगे, तो एक और एक दो हो जाएगा, तो यहां आ जाएगा दो sine x into cos y. और यहां पर हम देखें यदि cos x into sine y, cos x into sine y, लेकिन एक धन का है एक ऋण का है तो ये आपस में कट जाएंगे। तो हमें एक फॉर्मूला यहां से बन गया कि sine x plus y plus sine x minus y equals to two sine x into cos y. तो यहां से हमें एक फॉर्मूला मिल जाता है ये वाला। तो हमसे पूछा जाता है कि two sine x into cos y क्या होता है, sine x plus y plus sine x minus y. अभी हमने क्या किया था, समीकरण एक और दो को जोड़ा था। यदि हम समीकरण एक और दो को आपस में घटा दें, समीकरण एक ऋण समीकरण दो, समीकरण एक और दो को घटाते हैं तो घटाने पे क्या हो जाएगा, sine x plus y minus sine x minus y बराबर। यहां हम देखते हैं यदि हम इन दोनों को घटाएंगे, sine x cos y sine x cos y धन धन के हैं, आपस में घटेंगे तो एक घट जाएंगे, कट जाएंगे। यहां पर हम देखते हैं यहां पे हमने क्या किया, इन दोनों को घटाया है तो घटाने पर ये जो ऋण का चिन्ह है ये बदल जाएगा तो धन का हो जाएगा, और ऊपर cos x sine y cos x sine y धन धन के हो जाएंगे तो ये जुड़ जाएंगे, तो क्या हो जाएगा दो cos x into sine y. तो यहां से हमें एक सूत्र और मिल जाता है कि यदि, यदि हम दोनों समीकरण को घटाते हैं तो हमें एक सूत्र मिल जाता है कि two cos x into sine y equals to sine x plus y minus sine x minus y. तो हमने sine x plus y sine x minus y दो सर्वसम्मिकाओं को लिया, उनको हमने आपस में जोड़ा तो हमें एक सूत्र मिल गया, और उनको आपस में घटाया तो एक सूत्र मिल गया। अब हम देखते हैं इसी तरीके से कॉस वाली सर्वसम्मिकाओं के बारे में। चूंकि हम जानते हैं कॉस x प्लस वाई बराबर कॉस x प्लस वाई क्या होता है, cos x into cos y minus sine x into sine y. इसको हम समीकरण एक नाम दे देते हैं। इसी तरीके से हम जानते हैं कॉस x माइनस वाई बराबर कॉस x प्लस वाई में माइनस आया है तो माइनस में क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, तो यहां पे हो जाएगा cos x into cos y plus sine x into sine y. इसको हम दे देते हैं समीकरण दो नाम। अब देखो जरा, जैसे कि हमने अभी साइन की सर्वसमीकरणों को पहले जोड़ा था फिर घटाया था, इसी तरीके से हम यहां पर करते हैं समीकरण, लिखते हैं समीकरण एक धन समीकरण दो। समीकरण एक और दो को आपस में जोड़ते हैं तो हमें क्या मिलता है, देखते हैं हम यहां पर कॉस एक्स धन y धन कॉस एक्स माइनस वाई बराबर, यहाँ पर ये दोनों आपस में जुड़ गए तो यहाँ पे भी cos x cos y cos x cos y ये जुड़ जाएंगे, sine x sine y sine x sine y एक माइनस प्लस का है कट जाएगा, तो यहाँ हमें मिलेगा two cos x into cos y. तो हमें एक सर्वसम्मिका निकल के आ जाती है, सूत्र निकल के आ जाता है कि cos x plus y plus cos x minus y equals to two cos x into cos y. इसी तरीके से हम देखते हैं कि यदि हम समीकरण एक और दो को, समीकरण एक व दो को घटाने पर, तो हम यहाँ डायरेक्ट लिख सकते हैं समीकरण एक, समीकरण एक ऋण समीकरण दो। तो समीकरण एक ऋण समीकरण दो करते हैं हम, तो हमें क्या मिलेगा, कॉस एक्स धन y minus cos x minus y equal क्या हो जाएगा, यहाँ पे cos x cos y cos x cos y, एक धन का है और दूसरा घटेगा तो ऋण का, कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे ऋण का साइन एक्स साइन वाई है, यहाँ घटा रहे हैं तो धन का चिन्ह ऋण हो जाएगा, तो ये भी ऋण का ये भी ऋण का, तो क्या जाएगा ऋण दो sine x into sine y. तो यहां से यदि हम इस माइनस का गुणा दोनों पक्षों में कर दें तो हमें यहां पे क्या मिलेगा, हम देख लेते हैं, माइनस का गुणा दोनों पक्षों में करेंगे तो ये जो प्लस का है माइनस का हो जाएगा, माइनस का है प्लस का हो जाएगा। तो हम पहले लिख लेते हैं हम किसको, cos x minus y minus cos x plus y equals to two sine x into sine y. तो इस तरीके से हम दो प्रकार के फॉर्मूलों को बना सकते हैं, एक तो हमारा यहाँ फॉर्मूला है और एक ये है। तो हमने क्या किया है, हम एक बार पुनः से इन चारों फॉर्मूलों को देख लेते हैं। तो पहला जो हमने लिया था कि sine x plus y equals to sine x into cos y plus cos x into sine y, और दूसरा था sine x minus y equals to sine x into cos y minus cos x into sine y. समीकरण एक और दो थे, हमने इनको आपस में जोड़ दिया समीकरण एक और दो को, तो हमें यहाँ से एक सूत्र निकल के आता है कि sine x plus y plus sine x minus y equals to two sine x into cos y. और यदि हम इन दोनों को घटा देते हैं तो हमें एक सूत्र निकल के आता है कि sine x plus y minus sine x minus y equals to two cos x into sine y. इसी तरीके से हमने देखा यहाँ पर कि cos x plus y और cos x minus y के फॉर्मूले होते हैं। हमने समीकरण एक और दो को जोड़ा तो cos x plus y plus cos x minus y का formula two cos x into cos y निकल के आया। इसी तरीके से हमने इन दोनों को घटा दिया तो cos x plus y minus cos x minus y equals to minus two sine x into sine y आया। ये भी हमारा एक फॉर्मूला है। यदि हम इनमें माइनस का गुणा कर देते हैं तो ये माइनस का प्लस हो जाएगा, तो cos x minus y, cos x plus y plus का है माइनस का हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा two sine x into sine y. इस तरीके से हम इन सर्वसम्मिकाओं का प्रयोग करके इन सूत्रों का निर्माण कर सकते हैं। अब हम यहां पर देखते हैं कि हमें इन दो सर्वसमिकाओं को जोड़ने पर हमें sine x plus y plus sine x minus y equals to two sine x into cos y हमें मिला था। यदि हम x प्लस वाई को c मान लें, x माइनस वाई को d मान लें, तो हम इसको हल करके x और y की मान निकाल सकते हैं। हम यहाँ पे क्या करते हैं, लेके चलते हैं कि x प्लस वाई को हम लिखते हैं कि x plus y equals to माना x plus y equals to c, x minus y equals to d। हमने x प्लस वाई को c मान लिया है, x माइनस वाई को d मान लिया है और इनको हमने समीकरण नाम दे दिया एक और समीकरण दो। और समीकरण एक और दो को हम हल करते हैं तो यहां से समीकरण एक और दो को जोड़ने पर समीकरण एक धन समीकरण दो, यदि हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो y y कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स, टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, c प्लस डी। तो यहां से x का मान क्या आ जाता है, c plus d upon two. तो यहां से हमें x का मान क्या मिल जाता है, c plus d upon two. इसी तरीके से यदि हम समीकरण एक और दो को घटा दें, समीकरण एक ऋण समीकरण दो, यदि हम इन दोनों को घटाते हैं तो x x जो है घट जाएगा, यह माइनस प्लस हो जाएगा तो टू वाई क्या हो जाएगा, टू वाई इक्वल्स टू यहाँ c माइनस डी हो जाएगा, c माइनस डी, यहाँ y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, c minus d upon two. तो यहां से हमें y का मान क्या मिल जाता है, c y इक्वल्स टू मिल जाता है c minus d upon two और x बराबर मिल जाता है c plus d upon two. तो जो कि हमने देखा था अभी कि sin x plus y plus sin x minus y equals to two sine x into cos y था। यदि हम यहाँ पे x प्लस वाई को हमने c माना है, उसकी वैल्यू रख दें, तो हमें यदि इसमें x प्लस वाई की वैल्यू रख दें तो यहां से हमें दूसरा सूत्र क्या मिलता है, तो जैसे कि हमें अभी फॉर्मूला मिला था कि साइन x प्लस वाई धन साइन x माइनस वाई बराबर two sine x in cos y. तो यहाँ पर हमें x प्लस वाई की वैल्यू हमें जो मिली है वह x प्लस वाई की वैल्यू हमें क्या मिली है, यहाँ से x प्लस वाई की वैल्यू हमें, यहाँ पर हमें x का मान मिला है c plus d y upon two और y की वैल्यू मिली है c minus d upon two. तो यहाँ पर जो हमारा sine x plus y plus sine x minus y equals to two sine x cos y, इसमें हम वैल्यू को पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि sine x plus y plus sine x minus y, तो इसमें हम वैल्यू को रखते हैं तो हमें वैल्यू क्या मिलती है देखते हैं। साइन x प्लस वाई का मान c धन साइन x माइनस वाई की वैल्यू है d बराबर, तो यहां से फॉर्मूला क्या बनता है टू साइन x का मान क्या है c plus d upon two into cos y का मान क्या है c minus d upon two. तो यहां से हमें एक फॉर्मूला और निकल के आता है कि sine c plus d equals to क्या होता है, तो होता है two sine c plus d upon two into cos c minus d upon two. इसी तरीके से हमने अभी देखा था कि sine x plus y minus sine x minus y equals to, तो यहां से हम क्या देखते हैं कि साइन x प्लस वाई, पुनः से हम देखते हैं कि sine x plus y minus sine x minus y equals to two cos x into sine y. तो यहां पर हम देखते हैं कि वैल्यू को रखते हैं कि साइन x प्लस वाई की वैल्यू क्या है c, तो sine c minus sine d बराबर टू कॉस सी, एक्स का मान क्या है c धन d upon two into sine c minus d upon two. तो इस तरीके से हमें एक फॉर्मूला और निकल के आ जाता है कि sine c minus sine d बराबर two cos c plus d by two into sine c minus d upon two. इनको हम ब्रैकेट में भी लिख सकते हैं इस तरीके से।
ठीक है, इसी तरीके से हम देखते हैं कॉस का। कॉस का हमने देखा था कि कॉस के सूत्र क्या थे हमारे। कॉस के सूत्र थे कि cos x plus y plus cos x minus y equals to two cos x into cos y. तो यहां से हमें सूत्र क्या मिलता है, cos, cos x plus y plus cos x minus y equals to हमें मिला है two cos x into cos y, ये हमें मिला है। हम यहां पर क्या करते हैं, x प्लस वाई का मान रख देते हैं, तो cos x प्लस वाई का मान है c धन cos d है हमारा x माइनस वाई। यहाँ पे टू cos x का मान क्या हो जाएगा, c plus d upon two, इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं इस तरीके से, इंटू cos y का मान है c minus d upon two. तो इस तरीके से हमें यह सूत्र मिल जाता है cos c plus cos d का। इसी तरीके से यदि हम देखें, इसी तरीके से हम देखें कि cos x minus y minus cos x plus y equals to क्या था, two sin x into sin y। तो यहां पर हम वैल्यू रख देते हैं कि यहां पर हम वैल्यू रखते हैं cos, यहां पर हम देखते हैं कि cos x minus y minus cos x plus y equals to two sin x into sin y। तो यहां पर हम वैल्यू रख देते हैं कि क्या होगा यहां पर वैल्यू रखने पर कि cos x माइनस वाई का मान होता है d, तो d आएगा माइनस cos इसका मान हो जाएगा c बराबर two sin c plus d upon two into sin c minus d upon two. तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि हमें यह फॉर्मूले मिल जाते हैं, अर्थात sine x plus y, sine x minus y, cos x plus y, cos x minus y की सर्वसमीकाओं का प्रयोग करके हमें इस तरीके से सूत्र मिलते हैं। देखते हैं कि सबसे पहले हमने इनको जोड़ा था तो हमें एक सूत्र मिला था, घटाया था तब भी मिला था। फिर हमने देखा कि cos x plus y, cos x minus y को भी हमने जोड़ा और घटाया, हमें दो सूत्र मिले थे यहाँ पर। फिर हमने क्या किया, यदि हम c प्लस डी के x प्लस वाई को c मान लें, x माइनस वाई को d मान लें, तो x का मान c plus d by two मिलता है और y का मान c minus d by two मिलता है। तो इन मानों को यदि हम समीकरण Sine x plus y sine x minus y बराबर दो sine x into cos y में रखते हैं तो हमें यह सर्वसम्मिका मिलती है। इसी तरीके से साइन एक्स प्लस वाई में रखते हैं तो हमें इस तरीके से यह सर्वसम्मिका मिल जाती है। और इसी तरीके से हमने cos x plus y plus cos x minus y में x plus y x minus y की वैल्यू रखी तो यह सर्वसम्मिका मिल जाती है। और साथ ही cos x minus y minus cos x plus y में रखते हैं तो यह सर्वसम्मिका मिल जाती है। तो इस प्रकार हमने sine x plus y, sine x minus y, cos x plus y, cos x minus y सर्वसम्मिकाओं का प्रयोग करते हुए इन सूत्रों का निर्माण किया। ये सूत्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन इन सूत्रों को आप जरूर हल करें एक बार, तो यह आपको आसानी से याद हो जाती हैं। धन्यवाद।